जब कोरोना जैसी वैश्विक महमारी की मार दुनिया पर पड़ी तो भारत भी उससे पच रही पाया भारत की एक बड़ी आवादी खास कर गरीब वर्ग के सामने सबसे बड़ी समस्या खड़ी हो गई की रोजगार और आमदनी के बिना वो दो जून की रोटी का इंतजाम आथिर कैसे करेंगे भई लोगों का घर से बाहर निकलना बंद हो गया व्यापार डूग गए दुकाने बंद हो गई आटो रिक्षा चलाने वाले या माल्ड होने वाले ठेल तपरी पर समान बेचने वाले हो या पिर छोटी मोटी नौकरी करने वाले हो सब बेरोजगार हो गए इसी बड़े संकट का या कह लीजे कि इस बड़े सवाल का जवाब लेकर आया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का एक संकल्प जिसके तहत उन्होंने ये कहा कि भारत में कोई भी भूका नहीं सोएगा और इस तरह से शुरुवात हुई प्रधान मंत्री कल्याण अन योजना की कोविड के दोरान लोगों को सुरक्षत रखने के लिए देश में लॉकडाउन लागू किया गया था ऐसे में कई परिवार ऐसे थे जिन के लिए राशन जुटा पाना तक मुश्किल हो रहा था जिसके बाद 26 मार्च 2020 को कोरोना महमारी के दोरान गरीबों को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ने प्रधान मंत्री गरीब कल्याण योजना की शुरुवात की और ऐसे शुरू हुई 80 करोड से ज्यादा लोगों तक राशन पहुचानी की कबायत इस योजना पर तकरीबन 2 लाख करोड रुपे खर्च हुए हैं आज 2 रुपे किलो गेहूं 3 रुपे किलो चावल के कोटे के अतिरिक्त हर लाबहर्दी को 5 किलो गेहूं और चावल मुफ्त दिया जा रहा है यानि इस योजना से पहले की तुलना में अगर देखा जाए तो राशन कार्ड धारियों को लगभग डबल मात्रा में राशन उपलब्ध कराया जा रहा है प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन योजना की एक खास बात ये भी है कि आपके राशन कार्ड में जितने लोगों का भी नाम दर्ज है उतने लोगों को 5 किलो अनाज दिया जाएगा जैसे कि अगर आपके राशन कार्ड में 4 लोगों का नाम दर्ज है तो आपको 20 किलो अनाज दिया जाएगा और सबसे बड़ी बात ये है कि ये अनाज हर महीने मिलने वाले अनाज से अलग होगा इसका मतलब ये है कि अगर आपको एक महीने में राशन कार्ड पर 5 किलो अनाज मिलता है तो आपको 10 किलो अनाज दिया जाएगा इसके लिए आपको किसी कार्याले दफ्तर के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे बलकि ये अनाज आप उसी राशन की दुकान से ले सकते हैं जहां से आप हर महीने राशन लेते हैं अब तक इसके तहट अप्रेल में 93 प्रतीशत, मई में 91 प्रतीशत और जून में 71 प्रतीशत लाभार्तियों को अनाज दिया जा चुका है इसके लिए राज्यों ने अब तक 116 लाख मीटरिक तन अनाज केंदर सरकार से लिया है अपनी तरह की इस अनोखी और इकलोती योजना ने सभी आशंकाओं को दरकिनार कर लोगों को मुफ्त अनाज उपलब्ध करवाया है जब ये योजना शुरू हुई थी तब केंदर सरकार ने इसके विस्तार के बारे में जादा नहीं सोचा था क्योंकि ये एक आपदा से उपजी योजना थी तो इसे उसी समय के राहत पैकेज के तौर पर शुरू किया गया था लेकिन जब कोरोना की दूसरी लहर आई तो वो पहले से जादा खतरनाक और विक्राल रूप लेकर आई इसलिए केंदर सरकार ने अब इस योजना को नवंबर 2021 तक बढ़ाने का फैसला लिया है तो आईए पताते हैं आपको कि क्या है प्रधान मंतरी गरीब कल्यान अन योजना प्रधान मंतरी गरीब कल्यान अन योजना की शुरुवात 26 मार्च 2020 को हुई थी ये एक Food Security Welfare Scheme है जिसकी परिकल्पना प्रधान मंतरी मोधी द्वार की गई ताकि कोरोना वाइरस के कारण आयार्थिक व्यवधान की वजह से गरीबों को होने वाली परिशानी को दूर किया जा सके पहले प्रधान मंतरी गरीब कल्यान योजना को कोरोना वाइरस संक्रमण की वजह से दो महीने के लिए शुरू किया गया था जिसके लिए 26,602 करोड रुपे के खर्श का आकलन लगाया गया था मगर आप कोरोना महामारी को देखते हुए इसके बजट को भी बढ़ा दिया गया है जून में केंद्रिय कैबिनेट ने प्रधान मंतरी गरीब कल्यान योजना के चोथे चरण के लिए रास्ट्रिय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के लाभारतियों को नवंबर तक अतिरिक्त खाद्दान के आवंटन की मनजूरी दी TPDS के तहट अधिक्तम 81 करोड व्यक्तियों को 5 महीने के लिए 5 किलो अतिरिक्त खाद्दान की मनजूरी से 64,031 करोड रुपए की अनुमानित खाद सबसिडी मिलेगी भारत सरकार द्वारा परिवहन एवं धुलाई और FPS डीलरों के लाभान शादी के लिए लगभग 3,234 करोड रुपए का अतिरिक्त खर्च किया जाएगा भारत सरकार द्वारा वेहन किये जाने वाले कुल अनुमानित वय 67,266 करोड रुपए होगा इसमें कहा गया है कि गेहु चावल के रूप में आवंटन के बारे में खाद और सार्विजनिक वित्रण विभाग द्वारा तै किया जाएगा खादान के मामले में कुल निर्गम लगभग 204,00,00,000 हो सकता है पिछले साल लगभग 948,00,00,000,00,000 खाद दान आवंटित किया गया था जो की कोविड के दोरान खाद सुरक्षा सुनिश्च्चत करने के लिए सामाने वर्ष से 50 प्रतीशत अधिक है अब लगभग 80,00,000,000,000,000,000,000 अधिया जाएगा इस योजना पर होने वाला पूरा खर्ष केंदर सरकार द्वारा वहिन किया जाएगा प्रधान मंत्री गरीब कल्यार योजना के अंतरगत राज्यों और केंदर शासित प्रदेशों द्वारा FCI डिपो से 63,00,000,000,000 अधिक खादान लिया गया है केंदर सरकार द्वारा मंई 2020 में लगभग 34 राज और केंदर शासित प्रदेशों के 55 करोड़ NFS लाबहारतियों को खादान वितरण किया गया है ये खादान वितरण लगभग 28 लाख मेट्रिक तन है इसके अलावा लगभग 1 लाख मेट्रिक तन खादान वितरण जून 2021 में 2 करोड NFSA लाभार्थियों के लिए किया गया है मई और जून 2021 में रास्ट्रिय खादे सुरक्षा अधिनियम के अंतरगत 90 प्रतीशत और 12 प्रतीशत NFSA के लाभार्थियों को खादान वितरित किया गया है जिसके लिए सरकार द्वारा 13,000 करोड रुपे की राशी खर्च की गई है इस योजना के अंतरगत 7 जून 2021 तक भार्थिय खादे दिगम द्वारा सभी 36 राज्यों और केंदर शासत प्रदेशों को उनहें तर LMT की आपूर्टी की जा चुकी है इन में से 13 राज्यों और केंदर शासत प्रदेशों द्वारा मई जून 2021 के आवंटन का पूरा उठान भी किया जा चुका है जिसमें अंडमान और निकोबार द्वीब समहु आसाम बिहार 36 गर दमंदिव दिली गुजरात हर्याडा हिमाचल प्रदेश जम्मू कश्मीर जहारखंड करनाटका लद्दाख मध्यप्रदेश महरास्ट मणीपुर ओडिसा राजिस्थान सिक्किम तमिलनाडू तर प्रद अब ही खादान उठान का काम चल रहा है और जल्द 100% उठान इन राज्यों द्वारा भी कर लिया जाएगा जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि इस योजना के अंतरगर देश के सभी गरीब राशनकार्ड धारकों परिवारों को सरकार द्वारा नवंबर तक 5 किलो और इस योजना के तहे द्राजियों द्वारा गरीब लोगों को 60 लाग टन अनाज वित्रित किया गया है इस योजना के अंतरगत जुलाई महीने में लाबहर्तियों को 35 लाग टन अनाज दिया गया है और कुल लाबहर्तियों की संख्या 51 करोड है इसी तरह अगस्त महीने म देखें तो भारत में वैश्विक संकट और महामारी से इतनी मौते नहीं हुई है जितनी की भुकमरी के कारण हुई है ऐसे में जब एक महामारी मुहबाई खड़ी हो गई रोजगार के साधन बंद हो गई गरीब तपके के बचाए हुए कुछ पैसे भी जब कम पढ़ने में खड़ भंडार को भरते रहें लेकिन भुकमरी और कोपोशण में कोई कमी नहीं आई सालों साल से गोदाम में अनाज का स्टॉक भरता रहा लेकिन उस अनुपात में भुकमरी और कोपोशण जरा भी कम नहीं हुआ आजादी के बाद सभी सरकारे गरीबों को सस्ता प्रभाब नहीं हुआ, इसका एक बड़ा खारण था प्रभाबी डिलीवरी सिस्टम का ना होना, मगर 2014 के बाद स्थि बदल गई और 2014 के बाद नए सिरे से काम शुरू हो गया, करोडों फरजी लवहरतियों को सिस्टम से हटा दिया गया, सबसे बड़ी गात ये कि आधार को राशन से जोड़ दिया गया, और सरकारी राशन के दुकानों में डिजिटल तक्मी को बड़ावा दिया गया, जिससे घोटाले बाजी और भष्टाचार लगभखखत मसा हो गया, इससे अब चाहां कर भी कोई गरीब के हक को नहीं मार सकता, इस योजना से जुड़े के लिए इस योजना की अवदी को बढ़ाने का प्लान बना रही है, इस योजना के अंतरगत कैश ट्रांसफर स्कीम को भी इसमें शामिल किया जा सकता है, रिपोर्ट के मुताबिक तीसरे प्रोचसाहन पैकेज में सरकार 20 करोर जंधन खातों और 3 करोर गरीब रदजन और दिव्यां को कैश ट्रांसफर करने के बारे में विचार कर सकती है, इस योजना के और भी कई भाग हैं, स्वास्त कर्मियों के लिए बीमा योजना, निर्माण श्रमिकों के लिए राहत पैकेज, पीम किसान योजना मनरेका का विस्तार, जंधन अकाउंट, डिस्ट्रि हम आपको आने वाले दूसरे एपिसोड में बताएंगे, तो अभी जो आपके लिए जानना जरूरी है, वो ये है कि प्रधान मंतरी गरीब कल्यार योजना में पंजी करण कैसे करें, तो मैं आपको बता दूँ कि प्रधान मंतरी राशन सबसीडी योजना के तहत लाभ प् पर जाकर अपने राशन कार्ड के जरिये प्राप्त कर सकते हैं, एक और जरूरी बात ये कि पूरे भारत वर्ष में कई सारे संस्थान ऐसे हैं, जिन्होंने इसके लिए डिकलेरेशन भर दिया है, लेकिन काफी सारे संस्थान ऐसे भी हैं, जिन्होंने अभी तक ECR जमा नह सकते हैं वो सभी सदस्य जो यह योजना लागू होने से पहले ही ECR भड़ चुके हैं उन्हें भी इस योजना का लाभ मिलेगा इसी के साथ कई सारी ऐसे सदस्य भी हैं जिन्होंने अपना अधार KYC अपडेट नहीं किया है विभाग द्वारा ऐसे सदस्यों से संपर्क करके आधार अपडेट करनी की जानकारी दी जा रही है तो वो सभी सदस्य जिन्हें आधार KYC अपडेट ना होनी की वजह से इसकीम का लाब नहीं मिल पा रहा है वो जल्द से जल्द अपना आधार KYC अपडेट करवाएं और इसकीम का लाब उठाएं तो PM गरीब कल्याण योजना से जुड़ी नई अपडेट्स ये है कि देश के जो गरीब लोग लॉक्डाउन की वजह से मुश्किलों का सामना कर रहे थे उनको अब केंद्र सरकार बैंक खाते में आर्थिक साहिता देने के लिए पैसे भेज रही है वितर मंतरालिय ने 22 अपरेल तक प्रधान मंत्री गरीब कल्याण योजना के तहए 33 करोड से अधे गरीबों को 31,235 करोड रुपए की वित्तिय साहिता दी प्रधान मंत्री गरीब कल्याण अन्योजना के तहट राशन वित्रण का काम भी नए सिरे से शुरू कर दिया गया जगा जगा अन्मोहतसप मनाया जा रहा है तो कहने का मतलब ये है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन योजना के माध्यम से सरकार गरीब लोगों मजदूरी करने वाली महिलाओं विधुर शारेरिक रूप से दिव्यांग SHG प्रवासी श्रमिक गरीब लोगों की मदद करने की कोशिश कर रही है जिसको पूरा करने के लिए इस योजना के तहट केंदर सरकार गरीबों, किसानों और महिलाओं के लिए निशुलक अनाज वितरण के साथ ही खातों में पैसा देने का प्रावधान भी कर रही है वैसे बाकी योजनाओं की तरह थोड़ी बहुत खामिया इस योजना में भी है घोटाले बाज इस सिस्टम होने के बावजूद सेंध मारी का रास्ता कही ना कही से निकाल कर गरीबों को चूना लगा ही देते हैं लेकिन क्योंकि अब हर नागरेक अपने अधिकारों के लिए जागरुक है तो इसमें होने वाली धांदली की शिकायते भी हो रही है और बीच में गरीबों का हिस्सा खाने वाले अधिकारियों पर अब जबर्दस तरीके से कारेबाही भी हो रही है लेकिन फिलहाल के लिए आप इस बात से खुश हो सकते हैं कि अब देश के गरीब तबके के नागरे कम से कम नवंबर तक इस योजना का लाभ उठा सकते हैं मतलब अगर कोरोना की तीसरी लहर आभी जाए और फिर से लोगों के काम धंदों पर असर पड़े तो कम से कम भुकमरी के हालात पैदा नहीं हो पाएंगे अगर हमसे इस योजना में कुछ छूट गया है तो आप हमें कमेंट करके उसकी जानकारी दे सकते हैं अगर आप कुछ पूछना भी चाहते हैं या इस योजना से जुड़ी आपकी छेतर की कोई शिकायत हमसे आप करना चाहते हैं तो आप हमें बता सकते हैं साथी आगे आप हमसे किस योजना की जानकारी लेना चाहते हैं वो भी आप हमें कमेंट में बता सकते हैं तो फिलहाल इस एपिसोड में बस इतना ही अगली बार फिर ऐसी ही सरकारी योजना की पूरी जानकारी लेकर मैं फिर से हाजर होंगी तब तक स्वस्त रही और अपना ध्यान जरूर रखिए नमस्कार